दोस्तों, आपको हमारी तरफ से बहुत सारा नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? मैं आपका दोस्त SANTOSH KUMAR SHARMA। R O A R O इस परीक्षा के लिए नोटिफिकेशन आ चुका है, फॉर्म भरने का सिलसिला शुरू हो चुका है। दोस्तों, आप में से कई लोगों ने अपना आवेदन कर दिया होगा, ऐसा मेरा ख्याल है। अपने पिछले दो वीडियोस में हमने सामान्य हिंदी के बारे में कुछ बातें की हैं। विलोम शब्द पे एक वीडियो कल मैंने आप लोगों के लिए पेश किया था दोस्तों। उसी कड़ी में आज दूसरा वीडियो लेकर के आपके सामने हाजिर हूँ। विलोम शब्द किसको कहते हैं? हिंदी में दरअसल कोई शब्द जो होता है उसके उल्टा अर्थ वाले शब्दों को विलोम शब्द कहा जाता है। विलोम का अर्थ क्या होता है दोस्तों? उल्टा, या अंग्रेजी में कहते हैं अपोजिट, है ना। जैसे अच्छा का विलोम क्या होता है? बुरा। ऊंचा का विलोम क्या होता है? नीचा। राजा का विलोम क्या होता है? रंक। इस तरह से ढेर सारे शब्द हैं, अनगिनत शब्द हैं दोस्तों। उन सभी शब्दों को तो हम लोग नहीं कर सकते हैं, लेकिन समीक्षाधिकारी और सहायक समीक्षाधिकारी में जो द्वितीय प्रश्न पत्र होगा, प्रारंभिक परीक्षा का दूसरा वाला जो पेपर होता है, जो ढाई बजे से साढ़े तीन बजे तक होगा, उस पेपर में आपको साठ प्रश्न मिलेंगे सामान्य हिंदी के, जो हिंदी के शब्दकोश पर या शब्द भंडार पर आधारित होते हैं। उन साठ प्रकार के शब्दों को या साठ सवालों को हल करना है हमको, और साठ में से प्रयास ये करना है कि हम कम से कम छप्पन सवाल, सत्तावन सवाल, अट्ठावन सवाल या साठ के साठ हों सही करके आएँ। ये हमारी रणनीति है, ये हमारा विज़न है दोस्तों। तो अपनी इस रणनीति को आगे बढ़ाते हुए आइए सवालों का सिलसिला शुरू किया जाए। देखिए, विलोम शब्द का ये दूसरा भाग है आपके लिए, और पहला भाग आप कल देख चुके हैं। जिन लोगों ने नहीं देखा है वो हमारे प्लेलिस्ट में जाएं और इसका पहला भाग वहां से देख लीजिए। देखिए दोस्तों, कहा जा रहा है घर का विलोम शब्द क्या होगा? तो घर का मकान नहीं होगा दोस्तों। मकान बिल्डिंग को कहते हैं। ये घर और मकान दोनों एक दूसरे के समानार्थी हो सकते हैं, लेकिन विलोम नहीं हो सकते। और ये है घर, घर, घर का क्या हो सकता है? बेघर। बाहर क्यों नहीं हो सकता है? बाहर का विलोम होता है अंदर। ये जो शब्द आप देख रहे हैं बाहर, इसका विलोम क्या होगा दोस्तों? अंदर है, अभ्यंतर हो सकता है दोस्तों। तो घर का बेघर आप कह सकते हैं। ठीक है, अगले सवाल पे हम लोग आपको ले चलते हैं दोस्तों। अगला सवाल आपका ये है, देखिए।
कहा जा रहा है स्वामी का विलोम शब्द क्या होगा? देखिए, साजन ये समानार्थी हो सकता है, प्राणाधार ये भी समानार्थी हो सकता है। स्वामी का मतलब होता है मालिक और यहाँ पे हो सकता है सेवक। स्वामी का विलोम शब्द क्या हो सकता है दोस्तों? सेवक। एक शब्द यहाँ पे दासी आया हुआ है, तो थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन हो सकता है। कई बार पत्नियां अपने पति को आदरपूर्वक स्वामी शब्द से संबोधित करती हैं कि ये हमारे स्वामी हैं, और अपने को कहती हैं कि मैं उनकी दासी हूँ। लेकिन दोस्तों, स्वामी का अर्थ जो सामान्य अर्थ होता है वो होता है मालिक। स्वामी का जो आम बोलचाल की भाषा में हम लोग <laughs> सामान्यतः अर्थ समझते हैं वो क्या है? स्वामी का अर्थ मालिक है। और मालिक का उल्टा जो होगा वो नौकर होगा। नौकर को हम लोग सेवक कहेंगे दोस्तों। तो स्वामी का जो विलोम शब्द होगा, अपोजिट होगा, वो क्या होगा? सेवक होगा दोस्तों। और <coughs> आप लोग क्या करिएगा, स्वामी का इस पे टिक मार दीजिए ऑप्शन नंबर तीन पे, ठीक है। अगले सवाल पे आपको मैं ले चलता हूं दोस्तों। अगला सवाल आप ये रहा आपकी स्क्रीन पे। कहा जा रहा है अमर का विलोम शब्द क्या होगा? अमर का मतलब होता है दोस्तों जो कभी नहीं मरेगा, जो कभी नहीं मरेगा उसे अमर कहते हैं, जिसको मृत्यु छू भी नहीं सकती है। तो और जिसकी मृत्यु अवश्य होगी उसे क्या कहेंगे दोस्तों? उसे कहते हैं मर्त्य। मर्त्य मतलब जिसकी मृत्यु अवश्यंभावी है उसे मर्त्य कहते हैं। और अमर का मतलब होता है जिसकी मृत्यु नहीं हो सकती। तो यह दोनों ही शब्द एक दूसरे के विपरीत अर्थ रखते हैं दोस्तों। तो अमर का जो विलोम शब्द होगा वो मर्त्य होगा। देव नहीं हो सकता, देव तो देवताओं को कहेंगे। आदित्य नहीं होगा दोस्तों, आदित्य सूर्य का पर्यायवाची है, तो सूर्य को आदित्य भी कहते हैं। और <coughs> हमारा सही उत्तर है वो मर्त्य होगा, अमर का विलोम शब्द। अगले सवाल की ओर हम लोग आपको लेके चलें दोस्तों। अगला सवाल आपका ये रहा, कहा जा रहा है लघु का विलोम शब्द क्या होगा? तो लघु का विलोम होता है दोस्तों, बहुत आराम से चलिएगा, लघु का होता है गुरु, ठीक। वैसे जिसको हम लोग गुरुजन कहते हैं, गुरुदेव कहते हैं, गुरु कहते हैं, टीचर कहते हैं, उस अर्थ में अगर गुरु को लिया जाए तो गुरु का जो अपोजिट होता है वो चेला होता है या शिष्य होता है। गुरु और शिष्य एक दूसरे के अपोजिट हो सकते हैं। लेकिन यहाँ पे लघु और गुरु की बात हो रही है दोस्तों। जैसे आप लोग चौपाई, दोहा, सवैया ये सब पढ़ते हैं तो छंदों की पढ़ाई करते हैं। किसकी पढ़ाई करते हैं हम लोग? छंदों की पढ़ाई करते हैं दोस्तों। और जब छंद के बारे में हम लोग पढ़ते हैं, ध्यान से देखिएगा, तो छंद में दो प्रकार के छंद हमारे सामने आते हैं। कौन कौन से दो प्रकार के छंद आते हैं? एक होता है दोस्तों वार्णिक और दूसरा छंद होता है मात्रिक। ठीक है, वार्णिक छंद क्या होता है? जो वर्णों से संबंधित हो या जिसमें वर्णों की गिनती की जाती है, और मात्रिक छंद वो होता है जिसमें मात्राओं की गिनती की जाती है। तो मात्राओं के लिहाज से दो प्रकार की मात्राएं होती हैं, एक गुरु और एक लघु। देखिए ये जो एस जैसा कुछ बनाया है मैंने, इसे गुरु कहते हैं, और ये जो खड़ी पाई की तरह बनाया है इसको लघु। यह गुरु का संकेताक्षर है और यह लघु का संकेताक्षर है। तो गुरु और लघु क्या हुए? एक दूसरे के विपरीतार्थक शब्द हैं दोस्तों। तो लघु क्या होगा? गुरु होगा। अब यहाँ पे है दीर्घ। ठीक, <coughs> दीर्घ मतलब बड़ा होता है। तो दीर्घ जो होता है इसका विलोम भी लघु होता है। लघु का विलोम क्या होता है? दीर्घ होता है दोस्तों। ज्येष्ठ, लघु का विलोम ज्येष्ठ नहीं होगा दोस्तों। ज्येष्ठ के लिए जो सही विलोम शब्द होता है दोस्तों वो क्या होता है? कनिष्ठ। कनिष्ठ मतलब छोटा, ज्येष्ठ मतलब बड़ा। तो ज्येष्ठ तो नहीं हो सकता है, लेकिन लघु के दो विलोम यहाँ पे मिल रहे हैं, एक गुरु और एक दीर्घ। ठीक है, तो दीर्घ के लिए जो सटीक वर्ड आता है वो आता है संस्कृत में ह्रस्व। ह्रस्व का मतलब होता है छोटा और दीर्घ का मतलब क्या होता है? बड़ा। तो आपकी जो समस्या है वो हल हो गई। ह्रस्व और दीर्घ एक दूसरे के विपरीतार्थक हैं, उसी प्रकार से गुरु और लघु एक दूसरे के विपरीतार्थक हैं। इस प्रश्न में अब सवाल उठता है कि किस पे टिक लगाएं, तो आप टिक लगाइएगा दोस्तों लघु के लिए गुरु पे, दीर्घ पे नहीं। ठीक है, ज्येष्ठ पे नहीं। लग सकता है एक बार आपको कि हाँ लघु का दीर्घ होना चाहिए, लेकिन नहीं दोस्तों, दीर्घ के लिए आप क्या कह सकते हैं? ह्रस्व। ह्रस्व का मतलब क्या होता है? छोटा। दीर्घ मतलब बड़ा। यह दोनों एक दूसरे के विपरीतार्थक शब्द हैं और गुरु और लघु एक दूसरे के विपरीतार्थक शब्द हैं या विलोम शब्द हैं, तो आप गुरु का लघु से विलोम टिक लगा सकते हैं और यही सही उत्तर है दोस्तों। अगले सवाल पे आपको ले चलूं, आइए देखते हैं अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे। ये रहा सवाल नंबर पाँच। साकार का विलोम शब्द क्या होगा? आसान सवाल दोस्तों। हम्म देखिए साकार मतलब होता है जिसका कोई रूप हो। ठीक है, जैसे कबीर दास के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा, वो ईश्वर के निराकार स्वरूप की आराधना के लिए जाने जाते हैं। और तुलसीदास और सूरदास ईश्वर के साकार रूप की आराधना के लिए जाने जाते हैं, पूजा के लिए जाने जाते हैं। तो तुलसीदास और सूरदास ने ईश्वर के साकार रूप को चुना और कबीरदास ने निराकार को चुना। तो साकार का जो अपोजिट होता है दोस्तों, वो क्या होता है? निराकार, जिसका कोई आकार ना हो उसे निराकार कहते हैं, जिसका आकार है उसे साकार कहते हैं। आकर्षक नहीं हो सकता, सुडोल नहीं हो सकता, तो आपका जो सही उत्तर होगा वो क्या होगा? निराकार। ठीक है, अगले सवाल की तरफ बढ़ा जाए, आइए देखते हैं। कहा जा रहा है बुद्धिमान का VILOM SABD क्या होगा? <coughs> देखिए, बुद्धिमान का VILOM SABD होता है मूर्ख, ठीक है, ज्ञानी बुद्धिमान का समानार्थी है, और बुद्धिहीन ये बुद्धिमान का विलोम तो हो सकता है दोस्तों, बुद्धिमान को बुद्धिहीन से विलोम के तौर पर आप चुन सकते हैं, लेकिन बुद्धिमान का जो सही VILOM SABD है, अब ध्यान दीजिएगा, कभी-कभी आपको जब आप RO ARO का हिंदी का पेपर हल कर रहे होंगे, टेस्ट के दौरान नहीं, वास्तव में जब आप परीक्षा दे रहे होंगे ओरिजिनल इम्तहान, उस दौरान आपके पास साठ प्रश्न होते हैं और साठ प्रश्नों को हल करते समय आपको ये फीलिंग आती है, कई बार जल्दी में होते हैं आप ना, तो आपको लगेगा ये भी सही है, आपको लगेगा ये भी सही है, तो कुछ लोग बुद्धिहीन पे टिक लगा कर आएंगे, कुछ लोग मूर्ख पे टिक लगा करके आएंगे, और घर आने के बाद जब ऑथेंटिक आंसर की आएगी लोक सेवा आयोग की तरफ से, तो मिलान शुरू करते हैं। मिलान शुरू करने के बाद पता चलता है कि अरे रे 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 रे, ये तो मेरा क्या हो गया, मेरे पास तो पैंतालीस सवाल सही निकल पा रहे हैं, पंद्रह गलत हो गए, और उन पंद्रह गलतियों पे पाँच नंबर और कटेंगे तो हमारा स्कोर आ गया चालीस। कहाँ तो ये सोचा था कि साठ में साठ सही करके आया हूँ, अब स्कोर क्या मिला, साठ में चालीस, बीस नंबर नीचे आ गए। तो बीस नंबर का नीचे आना तो बहुत बड़ा सदमा है दोस्तों। तो आपको क्या करना है, आपको बुद्धिमान बनना है, बुद्धिमानी से काम लेना है, जल्दबाजी नहीं। देखिए क्या करना है दोस्तों, आपको बुद्धिमान का VILOM SABD मूर्ख होता है, यह आपको ध्यान में रखना है। ठीक, मूर्ख पे ही टिक मारेंगे, बुद्धिमान का मूर्ख होता है, यह आपको याद रखना है। बुद्धिहीन विलोम है, लेकिन मूर्ख और बुद्धिहीन इन दोनों में किसी एक को चुनना हो, बेस्ट ऑफ टू, इन दोनों में से कौन बेस्ट है, तो आप मूर्ख पे टिक लगाइएगा, बुद्धिमान पे नहीं। ठीक है, अगले सवाल पे ले चलूं आपको। अगला सवाल है दोस्तों, संस्कृत का VILOM SABD क्या होगा?
बहुत बढ़िया। संस्कृत का निर्वाचन नहीं होने वाला है, नियुक्त नहीं होने वाला है, मनोनयन नहीं होने वाला है, यह तीनों ही ठीक है। निर्वाचन, नियुक्त और मनोनयन तीनों एक से दूसरे मिलते जुलते शब्द हैं। ये आपस में एक दूसरे से क्या हैं? समान अर्थ वाले शब्द हैं। लेकिन हमें संस्कृत का विलोम बताना है तो संस्कृत का विलोम होगा दोस्तों असंस्कृत। संस्कृत का विलोम क्या होगा? असंस्कृत। अगले सवाल पे आपको ले चलता हूं दोस्तों। अगला सवाल ये रहा, देखिए। सुलभ। सुलभ मतलब क्या होता है दोस्तों? <coughs> अवेलेबल, जो आसानी से मिल जाए आपको वो सुलभ कहलाता है। तो सुलभ का विलोम होता है दोस्तों दुर्गम, असुलभ, सुलभ, कठिन। देखिए एक तो विकल्प नहीं हो सकता, यहाँ सुलभ लिख दिया गया है इसलिए ये तो ऑप्शन में ही नहीं है, ये कहानी खत्म। कठिन किसका विलोम होता है दोस्तों? कठिन होता है सरल से। कोई चीज़ सरल है उसका जो विलोम शब्द होता है वो क्या होता है? मैं यहाँ लिख देता हूँ, देखिए सरल और कठिन, यह दोनों शब्द एक दूसरे के विलोम हैं। सरल का विलोम कठिन होता है और कठिन का विलोम सरल होता है। लेकिन सुलभ का विलोम कठिन ना भाई। दुर्गम, दुर्गम क्या होता है दोस्तों? जहां पहुंचना मुश्किल है उसे दुर्गम कहते हैं। जैसे माउंट एवरेस्ट पे पहुंचना दुर्गम कार्य है, इसलिए दुर्गम सुलभ का विलोम नहीं हो सकता। तो हम ये देखेंगे कि कौन-कौन उत्तर नहीं हो सकते। ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता और ये भी नहीं हो सकता दोस्तों। बचा कौन? असुलभ। तो सुलभ का सही जो सटीक उत्तर है दोस्तों वो क्या है सटीक उत्तर? ध्यान दीजिएगा, सुलभ का असुलभ, इसी पे टिक मारिए, ये करेक्ट आंसर है। सुलभ का विलोम शब्द असुलभ होगा, टिक मार दीजिए, निश्चिंत होकर के टिक मारिए। हम्म, आगे देखिए, अगला सवाल है फूल का विलोम शब्द क्या होगा? फूल जानते हैं, फूल मतलब फ्लावर, पुष्प, ठीक है ना, गेंदे का फूल, गुलाब का फूल, गोभी का फूल, आप फूल तो बहुत जानते हैं। देखिए फूल जो है दोस्तों, <coughs> अप्रैल फूल भी होता है क्या? हम तो भूल ही गए थे अप्रैल फूल। देखिए फूल का विलोम शब्द यहाँ पे होगा दोस्तों कांटा। पुष्प समानार्थी है, कुसुम समानार्थी है या पर्यायवाची है, ये तो होने से रहा। एक ही ऑप्शन है जो फूल का अपोजिट हो सकता है और वो क्या है दोस्तों? कांटा। आपको एक दोहा सुनाता हूं। जो तोकू कांटा बुए ताही बोवतु फूल।
ताको तो वो फूल है, वाको है त्रिशूल। समझिए मैटर क्या है, जो आपके रास्ते में कांटा बोता है आप उसके रास्ते में फूल बिछाइए, उसके रास्ते में फूल बोइए। क्यों? क्योंकि उसने तो जो आपके लिए कांटा बोया है, ठीक है, वो तो ठीक है, लेकिन आपने जो उसके रास्ते में फूल बिछाए हैं या फूलों की खेती की है, वह उसके सीने में त्रिशूल बन के चुभेंगे। यह बहुत बड़ा दर्शन है दोस्तों, और इसको शब्दों के माध्यम से समझाया नहीं जा सकता है, जीवन समझाता है इसको। ठीक है, कौन सिखाता है? जिंदगी। जिंदगी इम्तहान भी लेती है दोस्तों, और जिंदगी सिखाती भी है दोस्तों बहुत कुछ, है ना। जिंदगी से बड़ा टीचर होता ही नहीं है। आइए ले चलते हैं अगले सवाल पे। देव का विलोम शब्द क्या होगा? दोस्तों हमारे दिमाग में तो है कि देव का विलोम कपिल देव होना चाहिए, लेकिन देव का विलोम दोस्तों कपिल देव नहीं होगा। देव का क्या हो सकता है यहाँ पे? दानव। सुर मतलब देवता, देवता तो देवता है ही है, और ये होने से रहा, तो ये तीन नहीं होंगे दोस्तों। सटीक उत्तर क्या है देव का विलोम? दानव। ठीक है, अगले सवाल पे हम आपको ले चलते हैं। ये अंधेरा का विलोम, अंधेरा का विलोम होता है दोस्तों उजाला। ठीक है, अंधकार समानार्थी है, दिन और रात ये नहीं होंगे। अंधेरा का विलोम क्या होगा दोस्तों? उजाला। अंधेरा मतलब अंधकार, डार्कनेस, उजाला मतलब लाइटनेस। ठीक है, आगे ले चलें आपको। आइए, जड़ का विलोम होता है चेतन। हम्म, जड़ का विलोम क्या होता है? चेतन। जड़ मतलब होता है दोस्तों, जैसे कोई कुर्सी है रखी हुई है, कुर्सी को जड़ कहेंगे। ठीक है, कोई पत्थर है उसे जड़ कहेंगे। जो एक जगह स्थिर है, हिल डुल नहीं सकता, उसे जड़ कहते हैं। जिसमें जान ना हो उसे जड़ कहते हैं। और जिसमें चेतना हो, जिसमें जीवन हो, उसे क्या कहते हैं दोस्तों? चेतन। तो जड़ का अपोजिट चेतन होता है। आधार नहीं होगा, ऊंचा नहीं होगा दोस्तों, और इनमें से कोई नहीं, ये तो होने वाला नहीं है। तो आपको सही उत्तर चुनना था। सही उत्तर क्या है दोस्तों? जड़ का चेतन। बड़ा आसान सवाल है, जड़ का विलोम चेतन होता है, आप लोग जानते हैं। अब हम ले चलते हैं आपको सवाल नंबर तेरह पे। देखिए कहा जा रहा है, चंचल का विलोम शब्द क्या होगा? चंचल का शरारती, ये तो समानार्थी हो गया। एकाग्र, ये कुछ कुछ हो सकता है। ये सभी ना भाई ना। चंचल का विलोम होगा अचंचल। चंचल का जो सही विलोम शब्द होगा वो क्या होगा दोस्तों? अचंचल। ठीक है, अब हम मूव करते हैं अगले सवाल की तरफ। देखिए, कहा जा रहा है <coughs> पसंद का विलोम शब्द होता है नापसंद। ठीक है, पसंद का विलोम क्या होता है? नापसंद। अपसंद नहीं होगा, बेकार नहीं होगा दोस्तों। और एक विकल्प और भी था, उसको दीजिए, इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो सही उत्तर है पसंद का विलोम क्या होगा? नापसंद। टिक मार दीजिए नापसंद। हम्म, अगले सवाल पे आपको ले चलते हैं दोस्तों। स्वच्छ का विलोम। देखिए, आजकल अपने देश में स्वच्छ भारत मिशन बड़ा चर्चा में है। स्वच्छ भारत मिशन बहुत चर्चा में है। तो ये सवाल दोस्तों बिल्कुल समसामयिक सवाल है। स्वच्छ का विलोम क्या होगा दोस्तों? अस्वच्छ। ठीक, प्रदूषित, दूषित, साफ। साफ नहीं होने वाला, स्वच्छ का मतलब साफ होता है, ये समानार्थी या पर्यायवाची हो गया। और दूषित, ठीक, स्वच्छ का विलोम दूषित हो सकता है, लेकिन सटीक उत्तर अगर बात की जाए तो स्वच्छ का विलोम होगा अस्वच्छ। दोस्तों आप टिक लगाइए किस पे? अस्वच्छ पे। ध्यान दीजिएगा, स्वच्छ का विलोम क्या करेंगे आप लोग? अस्वच्छ। हम्म, ठीक, अगले सवाल पे ले चलते हैं दोस्तों आपको। प्रत्यक्ष का विलोम, बहुत ही आसान सवाल। प्रत्यक्ष का विलोम होता है परोक्ष। ठीक, परोक्ष मतलब क्या होता है, प्रत्यक्ष मतलब क्या होता है, मैं बताता हूं। प्रत्यक्ष मतलब होता है डायरेक्ट, जैसे हम आपसे बात कर रहे हैं, डायरेक्ट बात कर रहे हैं। परोक्ष मतलब क्या होता है, सामने से नहीं आ रहे हैं हम, पर्दे के पीछे हैं, कहीं छुपे हुए हैं, तो उसको क्या कहते हैं? परोक्ष। ठीक है, कई बार ऐसा होता है कि लोग दूसरे के कंधे पे बंदूक रख कर चलाते हैं, है ना, मतलब छुप करके वार करते हैं, तो उसे कहा जाता है परोक्ष रूप से लड़ाई कर रहे हैं। कैसे लड़ाई कर रहे हैं? परोक्ष रूप से। आपको एक उदाहरण देता हूँ, बिल्कुल ताज़ा तरीन उदाहरण। रूस और यूक्रेन के बीच में लड़ाई हो रही है। दुनिया जानती है कि रूस और यूक्रेन आमने सामने हैं, एक दूसरे से भिड़ रहे हैं। लेकिन दोस्तों, यूक्रेन रूस के सामने करीब करीब फरवरी आएगी तो दो बरस हो जाएंगे, दो बरस से लड़ाई में लड़ा हुआ है।
कैसे? इसलिए दोस्तों क्योंकि अमेरिका है, ब्रिटेन है, पोलैंड है, हर हंगरी है, ऐसे ढेर सारे देश हैं जो यूक्रेन का साथ दे रहे हैं, लेकिन वो रूस से आमने सामने भिड़ंत नहीं चाहते, वो परोक्ष रूप से लड़ रहे हैं। कौन सा युद्ध कर रहे हैं वो लोग? परोक्ष युद्ध कर रहे हैं। और प्रत्यक्ष में कौन लड़ रहा है? प्रत्यक्ष में यूक्रेन और रूस लड़ रहे हैं। तो प्रत्यक्ष का मतलब होता है आमने सामने, परोक्ष का मतलब क्या होता है दोस्तों? छुप करके या पीछे से वार करना। तो प्रत्यक्ष का जो विलोम शब्द है वो परोक्ष हो रहा है यहाँ पे। अगले सवाल पे हम आपको ले चलते हैं दोस्तों। अगला सवाल आपका ये रहा, स्वतंत्रता का विलोम शब्द क्या होगा? स्वतंत्रता का होगा यहाँ पे दोस्तों पराधीनता, ठीक है। गणतंत्र नहीं होगा, आज़ादी नहीं होगा, प्रजातंत्र नहीं होगा। स्वतंत्रता का विलोम क्या होगा दोस्तों? वास्तव में यहाँ पे एक शब्द होना चाहिए था ये परतंत्रता। कौन सा शब्द होना चाहिए था दोस्तों? परतंत्रता। अगर ये शब्द होता तो आप इस पे टिक मारते, ठीक है। स्वतंत्रता के लिए सही विलोम शब्द क्या होना चाहिए? परतंत्रता। लेकिन यहाँ पे परतंत्रता नहीं है आपके चारों विकल्पों में, पराधीनता है, लिहाजा आप पराधीनता पे टिक लगाइएगा। बाकी तीन विकल्प आपके सही नहीं है दोस्तों। अगले सवाल पे ले चलता हूं आपको। अगला सवाल यानी सवाल नंबर अठारह क्या है दोस्तों? अठारह नंबर पे देखिए, अनिवार्य का विलोम क्या होता है? अनिवार्य का विलोम होता है ऐच्छिक। ऐच्छिक नहीं है ऑप्शन में, लिहाजा आप वैकल्पिक पे टिक मार दीजिए। अत्यावश्यक, परमावश्यक, महत्वपूर्ण, ये तीनों नहीं होने वाले हैं दोस्तों, ये तीनों समानार्थी हैं अनिवार्य के। आपके लिए वैकल्पिक जो है इसी को ये भी कहते हैं दोस्तों ऐसे हम्म, ऐच्छिक। जैसे कि आप जब पीसीएस का इम्तहान देते हैं तो आपके लिए कुछ विषय ऐसे होते हैं जो अनिवार्य होते हैं और कुछ ऐच्छिक होते हैं। ऐच्छिक विषयों को अब हटा दिया गया है। ऐच्छिक मतलब होता है जिसको आप अपनी इच्छा से चुनते हैं, या वैकल्पिक। तो अगर ऐच्छिक चार विकल्पों में होता तो अनिवार्य का विलोम ऐच्छिक होता है, ये आपको याद रखना पड़ेगा। अगर ऐच्छिक नहीं है ऑप्शन में तब आप वैकल्पिक पर टिक मारिए, क्योंकि सही उत्तर अब दिए गए ऑप्शन में देखा जाए तो वैकल्पिक आपके लिए सही उत्तर है दोस्तों। अगले सवाल पे हम आपको ले चलें। अगला सवाल देखिए आपका ये रहा, कहा जा रहा है आरंभ का विलोम शब्द क्या होगा? आरंभ का मतलब होता है किसी चीज की शुरुआत, बिगिनिंग, स्टार्टिंग, ठीक है। और आरंभ का अंत होगा दोस्तों, क्या होगा? हमने जिस कार्य का आरंभ किया है उसका अंत भी अवश्य करेंगे दोस्तों। तो आरंभ का अंत होता है, शुरू नहीं होगा, खत्म नहीं होगा, अनंत बिल्कुल नहीं होगा दोस्तों। हम्म तो किस पे टिक मार दिया जाए? अंत पे। अंत और आरंभ एक दूसरे के अपोजिट वर्ड हैं। आप कहेंगे खत्म पे क्यों ना मार दें भाई? तो खत्म जो होता है दोस्तों और जो शुरू होता है, यह दोनों आपस में एक दूसरे के विलोम हैं। यह दोनों आपस में एक दूसरे के विलोम हैं। खत्म का शुरू और शुरू का खत्म हो सकता है, लेकिन आरंभ का जो विलोम होगा वो क्या होगा? अंत होगा दोस्तों। और आइए देखते हैं ये अनुकूल प्रतिकूल, बड़ा आसान सवाल है ये तो। अनुकूल का विलोम शब्द क्या होगा? प्रतिकूल। अनुरूप नहीं होने वाला है, सकुल और विकुल ये बिल्कुल नहीं होने वाले हैं, ठीक है। तो अनुकूल का विलोम शब्द क्या हो गया दोस्तों? प्रतिकूल। और अब आगे चलते हैं, निर्मल का विलोम शब्द क्या होगा? निर्मल का दोस्तों मलिन। निर्मल का क्या होगा? मलिन, ठीक। अनिर्मल भी हो सकता है, लेकिन निर्मल का विलोम विलोम शब्द मलिन होता है दोस्तों, ये सर्वज्ञात तथ्य है। तो आपको टिक लगाना किस पे है? आपको टिक लगाना निर्मल का मलिन पे, और अशुद्ध नहीं होगा दोस्तों, इनमें से कोई नहीं, ये भी नहीं होने वाला है। अगले सवाल पे आपको ले चलूं, आइए। कहा जा रहा है सम्मान का विलोम क्या होगा? सम्मान का अपमान होता है दोस्तों, जग जाहिर सी बात है। जब चाणक्य धनानंद के दरबार में गया था तो उसका क्या हुआ था? अपमान हुआ था, है ना। तो उसने उस अपमान का बदला लेकर के दिखा दिया। और चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में क्या हुआ था दोस्तों? उसका सम्मान हुआ था। तो सम्मान और अपमान एक दूसरे के क्या हैं दोस्तों? विलोम शब्द हैं। आपका ये सम्मान ऑप्शन में कौन-कौन है चेक कर लिया जाए दोबारा से। देखिए, कहा जा रहा है सम्मान ये नहीं होगा, अभिमान ये नहीं होगा, बेइज्जती नहीं होगा। क्या होगा दोस्तों सम्मान का? अपमान। कुछ लोग होंगे जो बेइज्जती पे टिक मारने की कोशिश करेंगे, लेकिन आपको क्या करना है? आपको अपमान पे टिक मारना है दोस्तों। यहाँ पे इस बात का ख्याल रखिएगा कि अगर किसी शब्द का यहाँ पे नाम आया है, उसकी चर्चा है, तो उसका जो विलोम होगा उसमें भाषाई दृष्टिकोण को अवश्य ध्यान में रखना है आपको। भाषाई दृष्टिकोण का मतलब क्या हुआ? अगर यहाँ उर्दू या फारसी के शब्द आए हुए हैं तो उनका विलोम भी उर्दू या फारसी में ही होगा, और अगर संस्कृत के तत्सम शब्दों का यहाँ पे प्रयोग हुआ है तो उनका जो विलोम होगा वह भी संस्कृत के तत्सम शब्दों में ही आपको ढूंढना है, फारसी में या उर्दू में या अरबी में कतई नहीं। ठीक है, अगले सवाल पे आपको मैं ले चलता हूँ। देखिए अगला सवाल ये है, धनी का विलोम निर्धन होता है दोस्तों। धनी मतलब जिसके पास धन है और निर्धन मतलब जिसके पास धन नहीं है। तो धनी का विलोम निर्धन होगा, धनवान कतई नहीं, गरीब कतई नहीं, ये भी नहीं। गरीब किसका विलोम होता है दोस्तों? अमीर का, ठीक। और धनवान का विलोम भी निर्धन हो सकता है, लेकिन अगर धनी यहाँ पे लिख के आया है तो धनी का विलोम निर्धन होगा दोस्तों। बाकी के ऑप्शन नहीं हो सकते हैं, आप टिक मारिएगा निर्धन पे। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा दोस्तों, सवाल नंबर 24। आज्ञा का विलोम होता है, क्या होता है दोस्तों? आदेश, समानार्थी हो गया है तो उपकार ना, हुक्म, ये भी समानार्थी हो गया। आपको क्या करना है? अवज्ञा पे टिक मारना है। थोड़ा सा मैं सवाल को ऊपर खिसका देता हूं। देखिए, आज्ञा का विलोम शब्द क्या होगा दोस्तों? आज्ञा का जो विलोम होगा वो क्या होगा? ये है आज्ञा, और आज्ञा का विलोम होगा आपके लिए अवज्ञा। आज्ञा मतलब होता है ऑर्डर, आदेश। अवज्ञा मतलब होता है उस आदेश की अवहेलना करना, उसको पूरा ना करना। ठीक है, अब हम चलते हैं अगले सवाल पे, और आपका अगला सवाल देखिए दोस्तों, ये रहा क्वेश्चन नंबर 25। निर्माण का विलोम होता है दोस्तों विध्वंस। निर्माण का विलोम क्या होता है? विध्वंस। अनिर्माण नहीं होगा, नाश नहीं होगा, रचना ये भी नहीं होगा। निर्माण का विलोम क्या होगा दोस्तों? विध्वंस। यह बात आपको ध्यान में रखनी है। निर्माण का विलोम क्या होगा? विध्वंस। अगले सवाल पे आपको ले चलूं। अच्छा का विलोम होता है बुरा। अच्छा का विलोम क्या होता है दोस्तों? बुरा। बेकार ये नहीं होगा, भला ये नहीं होगा, गलत ये नहीं होगा। क्या हो सकता है अच्छा का विलोम? बुरा। ठीक है, अब हम ले चलते हैं आपको यहाँ पे सवाल नंबर 27। अच्छा सवाल है ये तो। सुबह का विलोम, सुबह का शाम। सुबह होती है शाम होती है, उम्र यूं ही तमाम होती है। दोस्तों ये शेर आपने सुना होगा। तो सुबह का जो अपोजिट है, सुबह का जो विपरीतार्थक शब्द है वो है शाम। देखिए, अभी हमने एक बात आपसे कही थी कि जो उर्दू से या फारसी से या अरबी से शब्द आए हुए हैं उनके विलोम उसी भाषा में आपको ढूंढना है, तलाश करना है, और जो संस्कृत से आए हैं उनको संस्कृत में तलाश करना है, जो तत्सम है उनको तत्सम में, जो तद्भव है उनको तद्भव में तलाश करना है। सुबह और शाम ये दोनों ही दोस्तों फारसी से आए हुए शब्द हैं और दिन और रात ये नहीं होंगे और ये चौथा ऑप्शन नहीं हो सकता है, तो जो हो सकता है वो क्या हो सकता है? सुबह का शाम। ठीक है, अब अगले सवाल पे आपको ले चलते हैं दोस्तों। अगला सवाल ये है सवाल नंबर 28। क्या है 28 में दोस्तों? उधर का विलोम इधर। बहुत इधर उधर की बात करते हैं लोग, है ना। इधर का मतलब हियर, उधर का मतलब देयर। तो इधर का विलोम उधर हो जाएगा दोस्तों, वहाँ नहीं होगा, दाहिना नहीं होगा और बाएं नहीं होगा। आपको टिक लगाना है दोस्तों, उधर का विलोम कहाँ होगा? इधर। ठीक है, अगले सवाल पे ले चलें आपको हम लोग। ये देखिए अगला सवाल आपका आपकी स्क्रीन पे ये रहा, सफल। सफल का विलोम क्या हो सकता है दोस्तों? सफल का विफल भी हो सकता है, कामयाब भी हो सकता है, नाकामयाब, असफल। किस पे टिक लगाया जाए? सफल का मतलब होता है सक्सेसफुल, कामयाब का मतलब ही सक्सेसफुल, तो ये तो समानार्थी हो गए। और कामयाब का विलोम होता है नाकामयाब। सफल वाले का नाकामयाब पे टिक मत लगाइए। ठीक है, अब दो आपके पास रास्ते हैं, या तो विफल पे टिक मार दें या तो असफल पे। तो सफलता का विलोम आप जानते हैं असफलता, है ना। तो सफल का विलोम क्या होगा? असफल। इसी पे टिक मारिएगा दोस्तों, विफल पे मत लगाइएगा टिक। ठीक है, सफल का अपोजिट मीनिंग रखता है ये, विफल का जो अर्थ है वो सफल के अर्थ के उल्टा है। लेकिन इन दोनों में से किसी एक को अगर चुनने की बात होगी तो आप कहिएगा सफल का विलोम क्या होगा? असफल। ठीक है, मेरा ख्याल है कि मैं आपको समझा पा रहा हूं दोस्तों। अगले सवाल पे आपको ले चलता हूं। अगला सवाल आपका ये रहा, विजय का विलोम क्या होता है? विजय का पराजय होगा दोस्तों। विजय का विलोम क्या होगा? पराजय। ठीक है, हार जीत को कहते हैं दोस्तों, जीत का विलोम हार होता है। मात शह, शह जानते हैं जो लोग शतरंज के खिलाड़ी हैं वो जानते होंगे कि शह और मात क्या होती है दोस्तों। और जो लोग राजनीति के खिलाड़ी हैं वो तो शह और मात का खेल जीवन पर्यंत खेलते हैं। हार का विलोम क्या होता है दोस्तों? जीत। हार का विलोम क्या होगा? जीत। और विजय का विलोम क्या होगा दोस्तों? पराजय। आप विजय का पराजय पे टिक मार दीजिए। अगले सवाल पे ले चला जाए। अगला सवाल ये लास्ट क्वेश्चन था दोस्तों, ठीक है। इसके बाद सवाल समाप्त होते हैं हमारे। और हमारी तरफ से आपके लिए एक अनुरोध है, आप देख लीजिए हमने क्या रिक्वेस्ट की है आपसे। हमारे चैनल को आप लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए दोस्तों। और एक बात लिखना हम भूल गए हैं, शेयर।
आप अपने दोस्तों, अपने परिचितों में, अपने मित्रों में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये मेरा रिक्वेस्ट है दोस्तों। इजाज़त दीजिए SANTOSH SHARMA को। नमस्कार।